हेलो दोस्तों, The Knowledge Hub पे आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं Current Affairs का टेस्ट सीरीज़ टेस्ट नंबर थर्ड, जो कि सिक्सटीन जून से नाइन थर्टी जून तक है और जो 1 जून से 15 जून तक का वीडियो है वो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, आप प्लीज़ उसको भी देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 1, DRDO has developed Germiclean, it is a. DRDO ने जर्मी क्लीन विकसित किया है, यह है एक hand sanitizer, sanitizer chamber, PPE kit, spray to kill coronavirus. हाथ संधिदाता, संधिदाता chamber, PPE kit, spray coronavirus को मारने के लिए। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी। इसका सही आंसर है बी, ये सैनिटाइजर चैम्बर है। ये बेसिकली जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनकी वर्दी को साफ़ करने के लिए डीआरडीओ ने विकसित किया है, क्योंकि उनको हर समय ड्यूटी पे रहना होता है और उनको Coronavirus से लड़ने के लिए ये मदद की जा रही है डीआरडीओ की तरफ से। तो जर्मी क्लीन ध्यान रखना है, sanitizer chamber. Question number 2, who was India's permanent representative to the UN before recently appointed officer T S Tirumurti? हाल ही में नियुक्त अधिकारी टी एस त्रिमूर्ति से पहले यूएन में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन था? अशोक कुमार मुखर्जी, सैयद अकबरुद्दीन, निरुपमा राय, शंकर मेनन। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, सैयद अकबरुद्दीन। हाल ही में ये 60 वर्ष के हो गए तो इनको रिटायर होना पड़ा और इनका इनके स्थान पर आ गए हैं टी एस त्रिमूर्ति। तो सैयद अकबरुद्दीन थे इससे पहले। Question number 3, I M Vijayan is related to which sport? M Vijayan किस खेल से संबंधित हैं? फुटबॉल, हॉकी, टेनिस, बैडमिंटन। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, फुटबॉल। देखिए भारत में दो फुटबॉल प्लेयर काफ़ी फेमस हुए हैं, एक I am Vijayan और दूसरे वाईचुंग भूटिया। तो ये दो लोग काफ़ी फेमस हैं। तो हाल में ये न्यूज़ में क्यों रहे? तो इनको पद्मश्री अवार्ड का के लिए रिकमेंड किया जा रहा है, इनको पद्मश्री अवार्ड देने की बात की जा रही है, तो इनका नाम भेजा गया है। ऐसे में एक कुछ और चीज़ें इनके बारे में जानना ज़रूरी है कि ये केरल से बिलोंग करते हैं और इनको अर्जुन पुरस्कार भी मिल चुका है 2003 में, ठीक है। और ये भारत फुटबॉल टीम के कैप्टन भी रह चुके हैं दो हज़ार से 2004 तक। Question number 4, according to World Investment Report 2020 released by UNCTAD, India is dash largest recipient of FDI in 2019। UNCTAD द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत 2019 में एफडीआई का सबसे बड़ा प्राप्त करता है। सातवां, आठवां, नौवां, दसवां। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, नौवां। देखिए भारत जो है वो 2019 में इक्यावन billion dollar, 51 billion dollar FDI recipient country रहा, जो कि 42 बिलियन डॉलर 2018 में था, उससे काफ़ी ज़्यादा है, 9 बिलियन डॉलर ज़्यादा है। लेकिन इस साल काफ़ी ज़्यादा कम रहने की संभावना है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण पूरे विश्व में जो एफडीआई फ्लो है उसका करीब करीब 40% तक उसमें कमी आने की बात की गई है इसी वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में। तो आपको एक और चीज़ ध्यान क्या रखना है कि ये वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट या विश्व निवेश रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो यूएन की संस्था है UNCTAD. Question number fifth, recently NASA observed the fifth state of matter. The fifth state of matter is. हाल ही में नासा ने पदार्थ की पांचवी अवस्था का अवलोकन किया। पदार्थ की पांचवी अवस्था है plasma, Bose Einstein condensate, gas, कोई नहीं। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। अब देखिए बोस आइंस्टाइन, ये एस एन बोस इंडियन है और आइंस्टाइन के बारे में तो आपको पता होगा। तो इन दोनों की जोड़ी ने इस पदार्थ को, को का निर्माण किया या इस पदार्थ को खोजा। तो ऐसे में fifth state of matter Bose Einstein condensate हो जाता है। तो पांच कौन-कौन से हैं? सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। ये पांच five matters of, five states of matter हैं। Question number 6, which committee has been constituted by RBI to review guideline to of ownership of private sector banks? निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व की गाइडलाइन की समीक्षा के, करने के लिए आरबीआई ने कौन सी समिति का गठन किया है? पीके मोहंती, यूके सिन्हा, तपन रे, टीएन मनोहरन। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, पीके मोहंती। अब देखिए पीके मोहंती को कहा यह गया है कि जैसे जैसे फाइनेंशियल सिस्टम में काफ़ी चेंजेज आ रहे हैं तो ऐसे में कितना हिस्सा रहेगा प्रमोटर का, जो ओनरशिप होगा उसमें प्रमोटर का कितना हिस्सा रहेगा या लार्जेस्ट शेयर होल्डर कितने हो सकते हैं, तो ये तमाम चीज़ों का रिव्यू पीके मोहंती की अध्यक्षता में 5 सदस्यीय एक टीम बनाई गई है आरबीआई के द्वारा और वो इसको रिव्यू करके सारा रिपोर्ट आरबीआई को सबमिट करेंगी। Question number 7, Matiyapurare Jamaraj that won a special jury award at International Film Festival 2020 is a short film made in which language? Matipurari Jamaraj जिसने अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2020 में एक विशेष जूरी पुरस्कार जीता, वह किस भाषा में बनी एक लघु फिल्म है? आसमीज, उड़िया, बंगाली, मैथिली। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, इसका सही आंसर है बी उड़िया। उड़िया भाषा में ये फिल्म बनाया गया है कोविड नाइन्टीन के ऊपर, कोविड नाइन्टीन के ऊपर बनाया गया है, जिसके तहत जमराज किसको बताया गया है, तो इसी कोविड नाइन्टीन को और इससे किस तरह से अवेयरनेस लोगों के बीच फैलाई गई है कि कैसे कोविड नाइन्टीन से अपने आप को बचाया जाए, तो इसके ऊपर आधारित ये लघु फिल्म है, शॉर्ट फिल्म है, जिसको कि इस साल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो कि चेन्नई में आयोजित हुआ तो उसमें दिया गया है best jury award. Question number eight, kill corona campaign is of which state government? Kill corona अभियान किस राज्य सरकार का है? एमपी, छत्तीसगढ़, यूपी, राजस्थान। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, एमपी। अब देखिए एमपी ने, एमपी गवर्नमेंट ने एक जुलाई से इसको स्टार्ट किया है, जिसके तहत ग्यारह हज़ार चार सौ अट्ठावन सदस्यीय टीम जो है घर घर जाकर लोगों से सर्वे करेंगी कि घर में किसी को, अगर आसपास किसी को कोरोना हुआ है या घर में सदस्यों की संख्या कितनी है, उसमें सदस्य की बीमारी की हालात कैसी हैं, उनका एज कितना है, ये सब कुछ डोर टू डोर कैंपेन के तहत किया जाएगा। Question number nine, Hong Kong is the special administrative region of which country? Hong Kong उन्नीस सौ सत्तानवे से किस देश का विशेष प्रशासनिक क्षेत्र है? यूके, चीन, यूएसए, जापान। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, चाइना। देखिए चाइना से पहले ये यूके का था, अभी चाइना का है और 1997 से। अब ये क्यों Current Affairs में आ गया? तो हांगकांग के लिए एक लॉ बनाया गया है जो कि काफ़ी अनपॉपुलर है, अलोकप्रिय है, जो कि नेशनल सिक्योरिटी लॉ के ऊपर है। भारत में ऐसा ही एक लॉ ब्रिटिश के ज़माने में लाया गया था, रॉलेट एक्ट। तो जिसके तहत, इसके तहत क्या है कि अगर राजद्रोह, मतलब चाइना के अगेंस्ट कुछ कहेंगे आप, या किसी विदेशी आर्मी से मिलकर अगर हांगकांग के लोगों ने चाइना के खिलाफ मुहिम चलाई या चाइना से अलग होने के लिए कोई मूवमेंट चलाया, अलगाववाद का मूवमेंट चलाया, तो उनको लाइफ टर्म इम्प्रिजनमेंट दिया जा सकता है, आजीवन कारावास दिया जा सकता है। Question number ten, which payment bank launched Suraksha salary account for workforce of MSMEs? किस भुगतान Bank ने एमएसएमई के कार्यबल के लिए सुरक्षा वेतन खाता लॉन्च किया? Jio payment bank, Paytm payment bank, Airtel payment bank, Fino payment bank. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, इसका सही आंसर है सी, एयरटेल पेमेंट Bank. देखिए एयरटेल पेमेंट Bank जो है ये इंडिया का पहला पेमेंट Bank है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसका टैगलाइन भी है इंडियाज फर्स्ट पेमेंट Bank.
एक चीज़ और कि सुरक्षा सैलरी अकाउंट जो है ये एमएसएमई सेक्टर, एमएसएमई का मतलब होता है micro small and medium enterprises. अगर 5 लाख से कम का इन्वेस्टमेंट है तो माइक्रो, 25 लाख से 5 लाख और 25 लाख के बीच है तो स्मॉल, 25 लाख से 1 करोड़ के बीच है करीब तो उसको मीडियम। तो इस तरह के जो एंटरप्राइजेस हैं उसमें जो छोटे सैलरीज वाले सैलरी होल्डर्स लोग होते हैं तो उनके लिए एयरटेल ने ये फैसिलिटीज़ कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र शुरू किया है। Question number 11, India's first plasma bank for COVID nineteen will be set up at. Bharat का पहला प्लाज्मा Bank किस स्थान पर स्थापित किया जाएगा? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए। हाल ही में दिल्ली सरकार ने ये कहा है क्योंकि दिल्ली में करीब 50,000 लोग जो हैं वो कोविड नाइन्टीन से रिकवर हो चुके हैं, तो उनसे जो है ब्लड लेकर, क्योंकि उनके ब्लड में एंटीबॉडीज़ भी काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो चुका है, तो उनके ब्लड से ले, लेकर और ब्लड प्लाज्मा को कलेक्ट करके, क्योंकि उसका डिमांड काफ़ी बढ़ गया है, तो इसके लिए ये भी कहा है, स्टेटमेंट जारी किया है कि अलग से रोगियों को या पेशेंट को अप्रोच करने की ज़रूरत नहीं है, दिल्ली सरकार इसको मुहैया करवाएंगी। Question number 12, YSR Jagananna colonies project is announced by which state? YSR Jagannath colony परियोजना की घोषणा किस राज्य सरकार द्वारा की गई है? तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, आंध्र प्रदेश। देखिए आंध्र प्रदेश सरकार ने हाल ही में कहा है, हालांकि ये 8 जुलाई को इस परियोजना की शुरुआत होगी ऑफिशियली, अभी फॉर्म्स वगैरह फिल करवाए जा रहे हैं, तो छब्बीस दशमलव छः, छब्बीस लाख साठ हज़ार प्लॉट्स आवंटित किए जाएंगे लोगों को, जिसके तहत प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत उस पर मकान भी कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। तो अभी फ़िलहाल ये प्लॉट अलॉट किया जा रहा है गरीब और जो मार्जिनलाइज्ड फैमिली है, जो फैमिलीज हाशिए पर हैं, जिनके इनकम बहुत कम है, तो उन लोगों को ये प्लॉट अभी आवंटित किया जा रहा है। Question number 13, who has become the new president of Malawi? Malawi के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? सना मरीन, लाजर चकवेरा, गोतबया राजपक्षे, उमर अल बशीर। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है लाजर चकबेरा बी। अब अलग-अलग देख लेते हैं। सना मरीन ये काफ़ी young prime minister, youngest prime minister बनी है फिनलैंड की, जिसकी राजधानी है हेलसिंकी। इसके बाद गोटाबया राजपक्षे ये श्रीलंका के प्रेसिडेंट हैं और इन्हीं के भाई महिंद राजपक्षे ये अभी प्राइम मिनिस्टर हैं श्रीलंका के। उमर अल बशीर जो हैं वो सूडान के अंतिम राष्ट्रपति हैं। पिछले साल कू हुआ था सूडान में मिलिट्री के द्वारा और इस पद को समाप्त कर दिया गया। अब वहाँ राष्ट्रपति का पद नहीं होता है। तो Omar al Bashir is the last president of Sudan, वहाँ प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट होता है।
Question number 14, who has become first women chief secretary of Punjab? Punjab की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी हैं? विनी महाजन, शिखा नागपाल, मीरा नायर, निरुपमा राव। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, विनी महाजन। देखिए ये बहुत ही बड़ा संयोग है कि उनके हस्बैंड डीजीपी हैं पंजाब के, जिनका नाम है दिनकर गुप्ता, और विनी महाजन ये 5 सीनियर्स थे इनके, उन सबको सरपास करते हुए बन गई हैं पंजाब की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी। 1987 बैच की हैं। क्वेश्चन नंबर 15, मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार is announced by which state? मुख्यमंत्री मातृपुष्टि उपहार की घोषणा किस राज्य के द्वारा की गई है? पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, उड़ीसा। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, त्रिपुरा। इसके तहत त्रिपुरा सरकार जो है वो जो प्रेग्नेंट वीमेन हैं या ऐसी माताएं जो न्यू बॉर्न बेबी की माताएं हैं, जो नवजात शिशु बच्चे की माँ हैं, उनको जो है, अ, पौष्टिक आहार उपलब्ध करवाएंगी, पौष्टिक किट, न्यूट्रिशन किट उपलब्ध करवाएंगी, ताकि बच्चों को दूध के माध्यम से न्यूट्रिशन मिल सके। तो ये काम किया गया है। हालांकि जननी सुरक्षा योजना या मातृ, मातृवंदना योजना ऐसी स्कीम्स भी गवर्नमेंट की, केंद्र सरकार की हैं, लेकिन ये त्रिपुरा गवर्नमेंट ने अलग से न्यूट्रिशन किट दिया है इस योजना के तहत। Question number 16, Vivekananda Yoga University is going to be set up at. Vivekananda Yoga विश्वविद्यालय की स्थापना की जा रही है न्यूयॉर्क, नई दिल्ली, कोलकाता, लॉस एंजल्स। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, लॉस एंजल्स। देखिए योगा दिवस पे जो छठा इंटरनेशनल योगा डे है, अभी हाल ही में 21 जून को सेलिब्रेट किया गया है। 2015 से योगा दिवस की शुरुआत की गई थी, यूएन के द्वारा अडॉप्ट किया गया था। तो छठे योगा दिवस के ऊपर, योग दिवस के ऊपर लॉस एंजल्स में एक विवेकानंद योग यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। ये विश्व में भारत से बाहर फर्स्ट योगा यूनिवर्सिटी है, फर्स्ट योग विश्वविद्यालय है। Question number 17, Pakistan government has recently announced to build a Hindu temple of Lord Krishna at. Pakistan सरकार ने हाल ही में भगवान कृष्ण का एक हिंदू मंदिर बनाने की घोषणा की है, किस जगह पर? कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है सी, इस्लामाबाद। देखिए इस्लामाबाद का ये फर्स्ट हिंदू टेम्पल होगा, पहला हिंदू मंदिर होगा भगवान श्री कृष्ण का, और 2023 स्क्वायर मीटर में इसको बनाया जाएगा। ऐसा कहा जाता है या ऐसी एस्टिमेशन है कि इस्लामाबाद में कुल हिंदुओं की संख्या 3000 है और टोटल पाकिस्तान में कुल हिंदुओं की संख्या 80 लाख है। क्वेश्चन नंबर 18, इंदिरा रसोई योजना हैज बीन स्टार्टेड बाय। इंदिरा रसोई योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, राजस्थान। अब देखिए राजस्थान सरकार ने, हालांकि राजस्थान में इससे पहले भी एक अन्नपूर्णा योजना थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण चूंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, लोगों को खाने तक के लाले पड़ गए हैं, तो ऐसे में गरीब वर्गों के लिए राजस्थान सरकार ने दो वक्त पौष्टिक आहार काफ़ी रियायत रियायती दरों पर देने की घोषणा की है और उसका नाम क्या रखा है? इंदिरा रसोई योजना। ठीक है, उसका नाम रखा है इंदिरा रसोई योजना। Question number 19, which one of the following is China's navigation system? निम्नलिखित में से कौन चीन की नेविगेशन प्रणाली है? GLONASS, Galileo, global positioning system GPS, Beidou. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी, बाइडू। अब देखिए चीन के साथ अभी बहुत ज़्यादा टेंशन चल रहा है, तो चाइना काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहेगा और चीन ने थर्ड सैटेलाइट भेजा है बाइडू का। बाइडू जो कि जिस तरह से जीपीएस काम करता है यूएस का, सभी लोग यूज़ करते होंगे जीपीएस, तो वैसे ही बाइडू जो है चाइना द्वारा डेवलप किया जा रहा है। उसका एक सैटेलाइट हाल ही में भेजा गया है जून में, तो इसलिए ये न्यूज़ में रहा। तो बाकी जो हैं जैसे ग्लोनास, ग्लोनास है रसिया का, गैलीलियो यूरोपियन स्पेस एजेंसी जो कि यूरोपियन यूनियन का एक स्पेस एजेंसी है, जीपीएस यूएसए और Beidou China. Question number 20, which state government has started एक ठू खेलो एक ठू पढ़ो स्कीम? किस राज्य सरकार ने एक ठू खेलो एक ठू पढ़े योजना की शुरुआत की है? पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय, ओडिशा। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, त्रिपुरा। देखिए लोगों को इंगेज रखने के लिए, स्टूडेंट्स को इंगेज रखने के लिए इंटरटेनमेंट हो गया या गेमिंग हो गया या पढ़ने वाली कोई बात हो गई, कोई टॉपिक हो गया, तो ऐसे चीज़ों को व्हाट्सएप और एसएमएस के माध्यम से ऐसी योजना की शुरुआत त्रिपुरा सरकार ने की है। ठीक है, त्रिपुरा सरकार ने की है। Question number 21, no Ambubachi Mela will be organised this year due to COVID nineteen. It is generally organised at. कोई अंबुबाची मेला इस वर्ष कोविड नाइन्टीन के कारण आयोजित नहीं किया जाएगा। यह आमतौर पर आयोजित किया जाता है कहाँ पर? कामाख्या मंदिर, लिंगराज मंदिर, मीनाक्षी मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर।
तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, कामाख्या मंदिर। देखिए कामाख्या मंदिर जो है वो नीलाचल पहाड़ी है असम में, गुवाहाटी से कुछ दूरी पर है, वहाँ स्थित है, ब्रह्मपुत्र नदी के ढलान पर। तो ये हो गई बात कामाख्या मंदिर की। वहाँ पर हर वर्ष अम्बुबाची मेला का आयोजन होता है। इसके बाद जो लिंगराज मंदिर है ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है। मीनाक्षी मंदिर ये मदुरई तमिलनाडु में है। और बृहदेश्वर मंदिर जिसका निर्माण जो है चोला वंश के, चोल वंश के राज राजा प्रथम ने करवाया था बृहदेश्वर मंदिर, तो ये थंजावुर तमिलनाडु में है। Question number 22, International Yoga Day is celebrated on 21st June. The theme of Yoga Day 2020 was. अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। योग दिवस 2020 का विषय था योगा फॉर एवरीवन, सभी के लिए योग, योगा इन योर हैबिट, अपनी आदत में शामिल योग, योगा फॉर न्यू लाइफ, नए जीवन के लिए योग, yoga for health, yoga at home, yoga for health, yoga at home. तो दोस्तों इसका सही आंसर है डी। जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है वो हर वर्ष 2015 से शुरुआत हुई है इसकी 21 जून को मनाने की, और इस साल इसका थीम था yoga for health, yoga at home. क्योंकि होम पे में रहना कोविड नाइन्टीन के कारण बहुत ज़रूरी है, बहुत कम सजेशन होता है लोगों को कि कम से कम बाहर निकलें, तो ऐसे में अपने हेल्थ का भी ध्यान लोगों को रखना है, तो योग करना है और घर पे रह के करना है। तो इसको यूनाइटेड नेशन ने 2015 में अडॉप्ट किया था। Question number 23, Satyabhama portal has been launched recently, it is related to. Satyabhama portal हाल ही में लॉन्च किया गया है, यह संबंधित है केमिकल एंड फर्टिलाइजर, रसायन और उर्वरक, माइनिंग एंड मिनरल्स, खनिज, खनन और खनिज, petroleum and natural gas, petroleum और प्राकृतिक गैस, अर्थ साइंस, पृथ्वी विज्ञान। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी। देखिए यह जो पोर्टल है ये आर एंड डी के लिए लॉन्च किया गया है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए। किस सेक्टर में? तो माइनिंग, खनन और उससे संबंधित जितनी भी क्रियाकलापें हैं उन सब के लिए इसको स्टार्ट किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है सत्यभामा पोर्टल माइनिंग, खनन, खनन के लिए। Question number 24, there will be development of 500 megawatt of solar park in Republic of Mali by which Indian company? Mali गणराज्य में 500 मेगावाट का विकास किस भारतीय कंपनी द्वारा किया जाएगा? NTPC, power grid, Adani group, Reliance Industries. जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ए, एनटीपीसी। देखिए नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को ये परियोजना जो है वो इंटरनेशनल सोलर अलायंस ने, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन ने सौंपा है। और 500 मेगावाट ये माली जो है अफ्रीकन देश है, और जो हेडक्वार्टर है आईएसए का, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का, वो गुरुग्राम में है, क्योंकि भारत और फ्रांस ने मिलकर इसको कोप 21, जो हर वर्ष United Nation Framework of Convention Convention for Climate Change UNFCCC का हर वर्ष जो मीटिंग होता है वो 2015 में पेरिस में हुआ था क्लाइमेट चेंज के ऊपर, और भारत और फ्रांस ने इस अलायंस को, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को स्थापित किया। इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो गुरुग्राम में है। और भारत का हालांकि 2022 तक ये प्रोजेक्शन है कि सौर ऊर्जा को 75 गीगावाट तक कर लिया जाएगा, और जो नॉन रिन्यूएबल, जो रिन्यूएबल सोर्स से एनर्जी है उसको करीब 100 गीगावाट तक अचीव किया जाएगा। इसके बाद एनटीपीसी ये भारत के 8 महारत्नी रत्न कंपनीज में से हैं, 8 महारत्न कंपनीज में से है एनटीपीसी। तो जैसे और भी बाकी कौन कौन सी हैं, तो ONGC, NTPC, GAIL, भेल, सेल, IOCL, BPCL, ये जितनी भी हैं वो आपके किस में आ जाती हैं, तो महारत्न कंपनीज में। तो टोटल कितनी हैं, 8 हैं। Question number 25, which vaccine for COVID-19 got approved in India for human clinical trial? मानव नैदानिक परीक्षण के लिए भारत में कोविड-19 के लिए कौन सा टीका स्वीकृत किया गया? कोरोनस, Covaxin, Coronil, नन। जल्दी से दीजिए इसका सही आंसर। तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी, Covaxin. देखिए Covaxin जो है ये भारत बायोटेक इंडिया लिमिटेड के द्वारा इस, इसको डेवलप किया गया है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी जो पुणे में है, एक आईसीएमआर की संस्था है, Indian Council of Medical Research, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद की संस्था है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी। तो इसके साथ मिलकर इन्होंने एक वैक्सीन डिज़ाइन किया है जिसको कि अप्रूवल दे दिया गया है कि ह्यूमन क्लिनिकल ट्रायल, मतलब लोगों के द्वारा, लोगों के ऊपर इसको ट्राई करके देखिए कि कितना हद तक ये कारगर है। इसके बाद एक और इसमें ऑप्शन था Coronil का। तो Coronil जो है ये बाबा रामदेव की Patanjali ने डेवलप किया और अचानक से आ गए न्यूज़ में कि हमने Coronavirus का इलाज ढूंढ लिया है। तो हालांकि बाद में जस्टिफिकेशन हुआ कि सरकार ने इसको मान्यता नहीं दी थी Coronavirus के ट्रीटमेंट के लिए, ये केवल इम्यूनिटी बूस्टर है, इम्यूनिटी बढ़ाता है। तो ये हो गई बात सिक्सटीन जून से लेकर थर्टीन जून तक, थर्टीएथ जून तक जो भी इम्पोर्टेंट आपका Current Affairs था उसका क्वेश्चन टेस्ट, क्वेश्चन सीरीज। तो अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो, वीडियोस अच्छा लग रहा हो, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, एंड तक देखिए, लोगों को बताइए। Thank you so much.